हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back to the channel Deepak Yadav education. तो स्वागत है एक और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के वीडियो में। जैसा आपको मालूम है, डेली बेसिस पे इस चैनल पर दो वीडियोस अपलोड होते हैं, मॉर्निंग में द हिंदू का वीडियो और डेली बेसिस पे शाम को नौ बजे तक आपका एक और वीडियो आता है जो आपके बाकी सारे सोर्सेज के कंपाइलेशन का वीडियो होता है। कहने का मतलब है द हिंदू के अलावा बहुत सारे और भी सोर्सेज है जो कि हमको कवर करने होते हैं, क्योंकि एग्जाम में Current Affairs की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पे आपका Indian Express, PIB, Hindustan Times, Live Mint सभी के न्यूज़ आर्टिकल्स को प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में डिटेल से कवर करते हैं। एक छोटा सा वीडियो जिसमें बहुत सारे आर्टिकल सटीक तरीके से आपके कवर करवा दिए जाते हैं। अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए तो फटाफट टेलीग्राम पर जाओ, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ पे जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना और ज्वाइन करते ही आपको सभी लेक्चर्स के पीडीएफ मिल जाएंगे, उसको डाउनलोड करके आराम से पढ़ते रहना। तो चलिए दोस्तों, सेशन की शुरुआत करते हैं। और आज एक ऐसा टॉपिक है जो हमारे मॉर्निंग के द हिंदू के वीडियो में भी कवर हुआ है, लेकिन Indian Express, Down to Earth सभी जगह पे इसके बारे में बात हो रही है, जिसका नाम है ऑरोरा बोरेलिस। एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुद्दा जिसको लेकर अब की बार यूपीएससी ने मेंस में भी सवाल पूछ लिया था, तो यार दोबारा से डिस्कस करना बनता है। जिन्होंने मॉर्निंग में पढ़ लिया है उनका रिविजन हो जाएगा, जो केवल ये वाला वीडियो देखते हैं उनको यहाँ पे नई जानकारी मिलने वाली है ऑरोरा बोरेलिस के बारे में। स्पेशली हम ऑरोरा के डिस्कस करेंगे, ऑरोरा बोरेलिस और ऑस्ट्रेलिस, ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगा कि आखिरकार ये है क्या। मैं इस डिस्कशन की शुरुआत करूं उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर मैं मैं आपसे कुछ बातचीत करना चाहता हूं। देखो यहाँ पे क्या हुआ, पिछले कुछ दिनों से कई सारे कमेंट्स मैं रिसीव कर रहा हूँ और एक बहुत ज़्यादा डिटेल्ड सा मैसेज मेरे पास में आया, जिसको मैंने जब ओपन किया तो ऑब्वियसली बात है रीड करना बनता है, तो मैंने उसमें रीड किया। तो यहाँ पे वो जो एस्पिरेंट है दोस्तों, वो इतने सारे सोर्सेस को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका है। उस एस्पिरेंट का कहना है कि सर इतने सारे सोर्सेस है मार्केट में, मैं क्या करूँ क्या ना करूँ समझ नहीं आ रहा। एक एक वीडियो अगर मैं सर्च करता हूँ तो मेरे पास में इतने सारे ऑल्टरनेटिव आते हैं, ये करूँ या ये करूँ या ये करूँ या ये करूँ। मार्केट में सारे शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस भी आ रहे हैं, उसके बाद मैराथन्स आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें अपलोड हो रही हैं। सर यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या पढ़ूँ क्या ना पढ़ूँ। तो दोस्तों यहाँ पे ऐसे सवाल बहुत सारे लोगों के होंगे। हाँ बिल्कुल, आज का समय ऐसा है कि जहाँ पे मार्केट में जो सोर्सेस हैं वो सभी तरफ आपको देखने को मिलेंगे। एक समय ऐसा भी था जब मार्केट में ऐसे सोर्सेस नहीं देखने को मिलते था, ऐसा गाइडेंस नहीं हुआ करता था। मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बता रहा हूँ, लेकिन आज के समय पर दोस्तों बहुत ज़्यादा गाइडेंस अवेलेबल है। अब गाइडेंस दूर की बात है, सोर्सेज बहुत अवेलेबल हैं। उन सोर्सेज को हैंडल कैसे करें? सर करंट अफेयर को लेकर इतने सारे वीडियो अपलोड हो रहे हैं आजकल, छोटे छोटे मुद्दों पर यहाँ पे छोटे छोटे वीडियोस बन जाते हैं, बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो जाते हैं, लाखों टॉपिक्स यहाँ पे चल रहे हैं यूट्यूब पर, क्या पढ़ूं क्या ना पढ़ूं।
तो दोस्तों अगर आप फ्री हो तो सब देखो, लेकिन हमारा मेन काम क्या है, यूपीएससी या दूसरा कोई भी एग्जाम क्रैक करना और एग्जाम क्रैक करके जॉब लेना, अपने परिवार को आगे बढ़ाना, है ना। तो दोस्तों यहाँ पे जो ये एग्जाम के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, उसके लिए बिना फालतू में इधर उधर बहुत सारे और भी वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं है। मैं देखता हूँ हर एक चीज़ का सेपरेट वीडियो अपलोड हो रहा है, PIB के अलग एनालिसिस चल रहे हैं, डाउन टू अर्थ के अलग एनालिसिस चल रहे हैं, है ना, द हिंदू के अलग, Indian Express के अलग, करंट अफेयर के वीडियो के अलग, एमसीक्यू के अलग। मतलब आप फिर यही करते रह जाओगे, दस घंटे के वीडियो ही हो गए, बस दस घंटे वही कवर करते रहो, काम हो गया। तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए ना। हाँ, आपके पास में अभी सिलेबस है, आप अपने हिसाब से चलिए, इतना सब कुछ कवर करने की ज़रूरत नहीं है, सिलेबस के अकॉर्डिंग चलिए और एक पर्टिकुलर चैनल को लेकर चलो, उसी को लेकर यहाँ पे फॉलो करो। मैं नहीं कह रहा कि इसी वीडियो को देखो, इसी चैनल पे रुके रहो, यहीं से पढ़ो। आपको जहाँ पे बेटर तरीके से समझ में आता है आप उस चैनल को फॉलो कीजिए, ठीक है। क्योंकि यार उस बच्चे का यहाँ पर ऐसा डिटेल से मैसेज था कि उस उस मैसेज ने मुझे भी परेशान कर दिया। ये यार बहुत सारे लोग ये प्रॉब्लम फेस कर रहे होंगे, इतने सारे सोर्सेज मार्केट में अवेलेबल है, कहाँ जाएं कहाँ ना जाए, ये हो रही है दिक्कत सभी के साथ में। एक ही चैनल को लीजिए और उसको पढ़ते रहिए, समय के साथ में उसको एनालाइज भी कीजिए, देखिए यहाँ पर क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या नहीं चल रही हैं, अप टू डेट है या नहीं है, है ना, सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहा है या नहीं चल रहा है। और ऐसा मत हो कि बिल्कुल उसी के ऊपर डिपेंडेंट हो जाओ, ऐसा नहीं करना है दोस्तों। खुद से भी चीज़ों को पढ़ना है, एनालाइज करना है, पूरी तरह से किसी के ऊपर डिपेंडेंट बनना भी सही नहीं रहेगा, समझ गए। तो जैसे यहाँ पे करंट अफेयर की बात करो, आप कहीं से ही पढ़ सकते हैं, इस चैनल पर भी दो वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, उसको भी देख सकते हैं, है ना। अब आराम से यहाँ पर लेक्चर देख लिया, उसके बाद अपनी स्टैटिक पोर्शन की तैयारी पर लगिए। अब ऐसा नहीं है कि हर एक टॉपिक का सेपरेट वीडियो, ढेर सारे तमाम वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, सबको यहाँ पे देखने में लग जाओ। फ्री हो, सेटल हो, सब कुछ कर सकते हैं। एक बार यहाँ पे एग्जाम क्रैक कर लो, क्योंकि एग्जाम क्रैक करना हमारा मेन टारगेट है। उसके बाद आपके पास में टाइम भी रहेगा, सब कुछ रहेगा, आराम से आप फिर कितना भी वीडियो देखो, दूसरे वीडियोस कोई से भी देखो, लेकिन मेन टारगेट क्या है, एग्जाम क्रैक करना, अपना जो सपना है वो पूरा करना। तो उसी को यहाँ पे दोस्तों दिमाग में भर के रखना। और यार ये मत सोचना कि मैंने ये नहीं पढ़ा, ये मुझे इंपॉर्टेंट लग रहा है, ये नहीं पढ़ा, वो नहीं पढ़ा है, तमाम ये वीडियोस मेरे सामने आ रहे हैं। इतना परेशान मत हो, इतना स्ट्रेस मत लो। इतना स्ट्रेस लोगे तो जो पढ़ा है वो भी भूल जाओगे। एक चीज़ पे तो रुके हुए हो ना, उसी चीज़ को फिक्स करके लगातार पढ़ते रहो, मल्टीपल टाइम रिविजन करते रहो, ठीक है। आप ज़्यादा बेटर परफॉर्म करोगे दूसरे के कंपैरिजन में जिसने हज़ारों वीडियोस देखे हैं, हज़ारों आर्टिकल पढ़े हैं, हज़ारों सोर्सेज पढ़े हैं, ठीक है। अब वो उतने ज़्यादा कंफ्यूज है और आपने एक ही सोर्स को बार बार देखा है, रिविजन भी करा है, वहीं से प्रैक्टिस की है, तो आपके लिए वो ज़्यादा बेटर रहेगा। आपको पता है कि यहाँ पे किस तरीके से क्वेश्चंस को टैकल करना है, ठीक है। हाँ, कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे भी एग्जाम में मिलेंगे जो किसी को नहीं आते होंगे, आपको ही क्या किसी को नहीं आते होंगे, हर साल की कहानी है, इस साल भी यही होगा। नेक्स्ट ईयर जो पेपर आने वाला है उसमें हर बार सरप्राइज देता है यूपीएससी, नेक्स्ट ईयर भी देगा, समझ गए। तो ये बात ध्यान में रखिए, एनालिसिस कीजिए, मुझे जहाँ पे समझ में आ रहा है मेरे सिलेबस का अकॉर्डिंग कौन चल रहा है, अच्छे से एनालाइज करने के बाद में उस चैनल को पकड़ लो और उसी को फॉलो करो दोस्तों।
ठीक है, तो ये आई होप उस बच्चे तक ये वीडियो पहुंच गया होगा, है ना, और उनको यहाँ पर ये जो इसका सजेशन है पूरा मिल गया होगा। ऐसे मैं ये सब चीज़ें उनको बता चुका हूँ। चलिए अब फिलहाल शुरुआत करते हैं यार, काफ़ी लंबी चौड़ी बातचीत हो गई, मैं कभी करता नहीं हूँ लेकिन ऐसा करना पड़ता है, ज़रूरी भी है, बीच बीच में बातचीत होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो रिसेंटली खबरों में ये देखने को मिली कि US, Canada, United Kingdom, Germany और इवन लद्दाख, यहाँ सभी जगह पे हमें ऑरोरा देखने को मिला। ऑरोरा क्या होता है? इस तरीके से हरे हरे बादल, सुंदर सा यहाँ पर एक दृश्य आपको दिख रहा है, इसी को बोलते हैं ऑरोरा। अब ऑरोरा दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ऑरोरा बोरेलिस और दूसरा होता है ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस। पहले ऑरोरा समझ लो, अपने आप आपको बाकी सब कुछ समझ में आ जाएगा। ऑरोरा होता क्या है? एक नेचुरल लाइट जो कि यहाँ पे हमारे पृथ्वी के स्काई में डिस्प्ले हो रही है, रंग बिरंगी हो सकती है। इसमें आप देख पाएंगे कलर आपका ग्रीन भी है, रेड भी है, पर्पल भी है, वाइट भी है, ऐसा यहाँ पे कलर आपको नजर आता है। ये बात आपको समझ में आ गई दोस्तों। अब एक बात और सुनिए, जो ये ऑरोरा होता है ये आखिरकार बनता कैसे है, बादल हरा हो कैसे गया? इसके पीछे का रीजन है सोलर विंड्स। हमारे सूर्य से बहुत सारी जो विंड है वो रिलीज हो रही है, ये बात सभी को पता है। अब वो जो विंड है वो हमारे पृथ्वी तक जाती है, अब डायरेक्ट पड़ेगी तो ऐसे तो यहाँ पे हमारी पृथ्वी के ऊपर में हार्मफुल इंपैक्ट्स पड़ सकते हैं। तो हमारी पृथ्वी की प्रोटेक्शन करने के लिए हमारे पास में क्या है, मैग्नेटिक फील्ड। अब वो मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से यहाँ पे क्या कर रही है, हमें डायरेक्टली सोलर विंड से बचा रही है। लेकिन ये जो सोलर विंड आ रही है दोस्तों, ये हमारे इस मैग्नेटिक फील्ड को चीरते हुए इधर हिस्से से, ठीक है, ऊपरी वाले भाग से यहाँ पर ये एंटर कर जाती हैं। और जैसे यहाँ पर ये सोलर विंड हमारे पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में एंटर करती हैं और एटमॉस्फेयर में मिक्स होने के बाद ही यहाँ पे इस तरीके का ग्रीन स्काई आपको नजर आएगा, जिसको यहाँ पे हम नाम देते देते हैं ऑरोरा। इस बात को ध्यान में रखिएगा, समझ गए? तो क्वेश्चन बन जाए कि भाई ऑरोरा कैसे बनता है? जब सोलर विंड ऊपर से आके हमारे एटमॉस्फेयर में मिक्स हो जाए, पार्टिकल्स के साथ में इंटरेक्ट कर जाए, एटमॉस्फेयर के गैसेस के साथ में इंटरेक्ट कर जाए, तो ऐसा दृश्य यहाँ पे निकल कर आता है। नाउ अब आप कहोगे सर ऑरोरा तो समझ में आ गया, ये बताओ ऑरोरा बोरेलिस और ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस क्या होता है? तो दोस्तों ऑरोरा बोरेलिस जब बोला जाएगा तो हमारे पृथ्वी पे जो ऊपरी भाग हिस्सा है, यानी कि हमारा नॉर्थ पोल वाला रीजन है, जब नॉर्थ पोल पर इस तरीके का ग्रीन स्काई नजर आएगा, क्योंकि यहाँ पे सोलर विंड ऐसी तो जा रही है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की वजह से नहीं आ पाई पृथ्वी के एटमॉस्फेयर तक, लेकिन ऊपर नॉर्थ पोल से जब एंटर करती हैं, नॉर्थ पोल पर हरा बादल बनता है तो उसको बोलते हैं ऑरोरा बोरेलिस, और जब साउथ पोल पर बनता है तो उसको बोल देते हैं aurora australis. That's it, simple. Aurora australis क्या होता है समझ लेना भाई, ऑस्ट्रेलिया है नीचे साउदर्न साइड में, तो यहाँ पे जब ये ग्रीन स्काई क्रिएट होगा तो ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस हो गया। यही क्वेश्चन यूपीएससी ने अब की बार मेंस में पूछ लिया था।
क्लियर हो गया? तो ऑरोरास कैसे होते हैं? जब हमारा एनर्जी, जो एनर्जेटिक पार्टिकल्स हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, ये इंटरैक्ट करते हैं सोलर विंड के साथ में, उसके बाद जाके यहाँ पर ये जो दृश्य है वो हमको नजर आता है। चलिए अब आगे आते हैं। एक बात और ध्यान रखना, जो ऑरोरा बोरेलिस है दोस्तों, इसको हम नदर्न लाइट्स भी बोलते हैं क्योंकि ये नदर्न वाले साइड में है। ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस जो है ये सदर्न साइड में है, तो इस वजह से यहाँ पर हम इसको सदर्न लाइट्स भी बोल देते हैं। दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है आपको पता चल ही चुका है। अब की बार लद्दाख तक हमको ये वाली जो लाइट्स है वो देखने को मिली हैं। ये आर्टिकल्स रिसेंटली भी काफ़ी ज़्यादा कवर करिए गए थे। चलिए अगली इंपॉर्टेंट खबर पर आते हैं। नेक्स्ट खबर आपकी जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे डिस्कशन हो रहा है कोमोदो ड्रैगन के बारे में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब दोस्तों ये जो कोमोदो ड्रैगन है इसी को लेकर आज हमने थंबनेल भी लगाया है। आज हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानेंगे कोमोदो ड्रैगन के बारे में, अच्छे से आपको अच्छी जानकारी यहाँ पे मिलने वाली है। पहले ये जान लेते हैं हमारे पास में न्यूज़ क्या है, खबर क्या है। तो इंडोनेशिया की सरकार ने एक प्रपोजल दिया है कि कोमोदो नेशनल पार्क को वो थोड़े समय के लिए बंद कर रहे हैं ताकि वहाँ पे जो नंबर ऑफ विजिटर्स हैं उनका जो पूरा मामला है, जो रश है बेसिकली, उसको कंट्रोल किया जा सके। इसलिए यहाँ पे ये नेशनल पार्क चर्चाओं में आ चुका है। ये नेशनल पार्क खुद ही कोमोदो नेशनल पार्क है क्योंकि यहाँ पे कोमोदो ड्रैगन्स पाए जाते हैं। ये आपको देखने को मिलेंगे वो कोमोदो ड्रैगन, जो हमारी छिपकली होती है ना, लिजर्ड होता है, ये भी एक मॉनिटर लिजर्ड है, लेकिन ये मॉनिटर लिजर्ड है, इसका साइज बहुत बड़ा होता है। इवन आप कह सकते हैं दुनिया की सबसे बड़ी छिपकली, छिपकली नहीं छिपकला, तो वो यहाँ पे कोमोदो ड्रैगन है, आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। तो कोमोदो ड्रैगन के बारे में बेसिक फैक्ट्स, क्योंकि प्रीलिम्स में क्वेश्चन यहीं से बनेगा। तो ये जो ड्रैगन है दोस्तों अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा बड़े साइज की लिजर्ड स्पीशी है। इसका साइंटिफिक नेम है वेरेनस कोमोडोएंसिस। ध्यान रखिए ये एक मॉनिटर लिजर्ड है जो कि कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, वेरेनिडे फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक है, अब कोमोदो ड्रैगन के बारे में इतना तो क्लियर हुआ। उसके बाद आगे की बात सुनिए। कोमोदो ड्रैगन कहाँ पे पाया जाता है? हमारे कोमोदो आइलैंड में, स्पेशली इंडोनेशिया के ही आइलैंड्स हैं, वहीं पर यहाँ पे ये कोमोदो ड्रैगन देखने को मिलेगा। फीचर्स की बात करेंगे तो कोमोदो ड्रैगन क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ा छिपकली है ये, तो तीन मीटर तक ग्रो कर सकता है, दस फीट, आप टोटल लेंथ समझ रहे हैं, टेन फीट तक ग्रो कर सकता है, और वेट 135 किलोग्राम तक इतनी बड़ी साइज की छिपकली हो सकती है। कोमोदो ड्रैगन की जो टंग होती है ना, जो इसकी जीभ होती है, ये ज़्यादा खतरनाक है। इसकी जीभ ऐसी होती है फोर्क, जैसे हमारा फोर्क होता है ना, ऐसी यहाँ पे जीभ देखने को मिलती है। ये येलो कलर की होती है और येलो कलर के साथ साथ यहाँ पर ये बहुत सारे टॉक्सिक को कहीं ना कहीं अपने अंदर में स्टोर करके रखती है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि इस जीभ के लार के कांटेक्ट में कोई आता है तो बेसिकली यहाँ पर उसमें भी जहर फैल सकता है, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है। अब कोमोदो ड्रैगन को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। ये जो बड़े साइज का छिपकली है दोस्तों, ये 20 से 30 साल यहाँ पर इसका पूरा जीवन रहता है। आज के समय पर पॉपुलेशन 4000-5000 के आसपास देखने को मिलेगी और स्पेशली इंडोनेशिया के अंदर में ये पाए जाते हैं। कोमोदो ड्रैगन को सबसे पहली बार डिस्कवर किया गया था 1910 में, 1910 में इंडोनेशिया के अंदर में ही यहाँ पर इसको डिस्कस किया गया।
और बताया जाता है कोमोडो ड्रैगन में एक खास बात यह है, ये बड़े-बड़े गड्ढे खोद सकते हैं। गड्ढे खोदने के बाद में जो कब्र होती है उसको खोद सकते हैं और जो डेड बॉडीज है उनको ये खा सकते हैं। कोमोडो ड्रैगन दो महीने तक बिना फूड के सर्वाइव कर सकता है। इसको खाना मत दो और दो महीने तक ऐसे छोड़ दो, तब भी यहाँ पर ये सर्वाइव कर जाएगा। ये इसकी खास बात है। कोमोडो ड्रैगन का जो मैंने जीभ है, मैंने बताया ऐसा होता है, है ना। इसका जो सलाइवा, इसकी जो लार है, वो एक इंसान के अंदर में ब्लड इन्फेक्शन को बना सकती है और वो इन्फेक्शन 24 घंटे के अंदर अंदर हो सकता है उस इंसान को जो भी इसके लार के कांटेक्ट में आएगा। इवन खतरनाक बात तो यह है, इसी जीभ का इस्तेमाल करके कोमोडो ड्रैगन किसी इंसान को 9 किलोमीटर तक ट्रैक कर सकता है, पीछे पीछे लग सकता है। और आज के समय पर दुनिया का सबसे बड़ा लिजर्ड ही कोमोडो ड्रैगन ही कहलाता है, ध्यान रखिए। और ये कहीं ना कहीं अपने आइलैंड का एक टॉप प्रीडेटर है, दूसरे जानवर को ये छोड़ेगा नहीं। साइज इतना बड़ा है, 100 केजी से ज़्यादा का वेट, लेंथ तो 10 फीट के आसपास, तो यहाँ पर ऑब्वियस ही बात है इंसान देख के ही डर जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो ये कोमोडो ड्रैगन है दोस्तों, इसके बारे में कुछ बेसिक फैक्ट देखेंगे तो ये जाना जाता है अपने वेनोमस बाइट के लिए। अगर ये थोड़ा सा भी काट लेना, ये बहुत ही ज़्यादा जहरीला होता है, ठीक है। इसका जो बाइट है वो बहुत ही ज़्यादा वेनोमस है, इसमें बहुत ज़्यादा जहर प्रेजेंट है। एक इंसान का ब्लड लॉस हो सकता है, वो इंसान कहीं ना कहीं उसकी मृत्यु हो सकती है, ये यहाँ पे बोला जा रहा है। कोमोडो ड्रैगन क्या करता है, धीरे धीरे आराम से आराम से यहाँ पे ट्रैक करेगा अपने शिकार को और आराम से यहाँ पे अटैक करेगा और उसके बाद एक इंसान को यह जान से भी मार सकता है। जीवन इसका मैं बता ही चुका हूँ, 20 से 30 साल तक ये कोमोडो ड्रैगन जीवित रह सकता है, ठीक है। तो एक इंसान को मार सकता है, वैसे यहाँ पर किसी इंसान देख के ही मर जाएगा भाई, इतना बड़ा साइज यहाँ पे होकर होगा तो। बात आती है कंजर्वेशन स्टेटस की, तो आईयूसीएन के अंदर में इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है। एंडेंजर्ड कैटेगरी आप मतलब समझते हैं कि भाई ये जो प्रजाति है खतरे में है, पॉपुलेशन कम है, तो प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत है इस कोमोडो ड्रैगन की, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए अगले इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल भी हमारा GS paper number two, polity, health दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एक बॉडी के बारे में डिस्कशन हो रहा है जिसका नाम है सीडीएससीओ। अक्सर ये बॉडी चर्चाओं में रहती है। हमारे देश में दवाइयों का जो पूरा बिजनेस है उस इंडस्ट्री को डील करती है सीडीएससीओ। फुल फॉर्म नाम से ही पता चल रहा है, central drugs standard control organisation. जो दवा है दोस्तों उसका क्या रेगुलेशन होना चाहिए, उसके क्या नियम कानून होना चाहिए, उसको पूरी तरह से कंट्रोल करने का ये पूरा संगठन है सीडीएससीओ, ध्यान रखिए। हाल ही में सीडीएससीओ को तारीफ हुई है कि भाई बहुत अच्छी तरीके से काम कर रहा है, सेफ्टी, एफिकेसी, क्वालिटी के साथ में यहाँ पर अपने नए रूल्स को यहाँ पर ये मेंशन करता है। तो ये सब कुछ चर्चाओं में रहा है। हमारा काम है एग्जाम के लिए पढ़ना। तो एग्जामिनेशन में दोस्तों आपसे सीधा सीधा central drug standard control organisation के बारे में बेसिक फैक्ट्स पूछे जा सकते हैं।
सबसे पहली चीज क्या पता होना चाहिए, ये हमारे देश के स्तर पर काम करने वाली एक रेगुलेटरी अथॉरिटी है और ये काम करती है हमारे मेडिकल डिवाइसेस इंडस्ट्री के लिए। ठीक है, हमारा जो मेडिकल सेक्टर है स्पेशली वहां पे ये बॉडी काम करती है, उसको रेगुलेट करती है। और इसको इतनी ताकत कहां से मिली? ये मिली है दोस्तों ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक कॉस्मेटिक्स रूल्स की साइड से। अरे यार, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स नियम में जो प्रावधान है बेसिकली वहीं से इसको पावर मिलती है। और ध्यान रखिए, क्योंकि यहाँ पर ये दवाइयों की बात कर रहा है, हेल्थ की बात कर रहा है, तो ये सीडीएससीओ हमारे ministry of health and family welfare के अंडर में काम करने वाली बॉडी है। Drugs controller general of India that is DCGI, ये इंपॉर्टेंट हेड होते हैं सीडीएससीओ के, ध्यान रखिए। क्वेश्चन बने सीडीएससीओ का हेड कौन होता है, तो वो डीजीसीआई होते हैं, डीसीजीआई होते हैं, drugs controller general of India. CDSCO का headquarter, main headquarter new Delhi में है। कभी किसी के हेडक्वार्टर में आपको कंफ्यूजन रहे कहाँ है भाई, न्यू दिल्ली लगा देना, ज़्यादातर बॉडीज़ के हेडक्वार्टर यहाँ पे आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेंगे। फिलहाल अब क्योंकि ये जो एक्ट है ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट, इस एक्ट के माध्यम से यहाँ पर सीडीएससीओ को मिलती है पावर। तो क्या पावर मिलती है? कोई नई दवाई आई है मार्केट में तो उस नई दवाई को अप्रूवल देने का काम सीडीएससीओ का है। किसी दवाई को लेकर क्लिनिकल ट्रायल करना है, अगेन सीडीएससीओ के पास पावर है उसको अप्रूवल देने की। दवाइयों को लेकर कुछ नियम कानून लेकर आना है, सीडीएससीओ के पास पावर है। जो हमारे बाहर विदेशों से दवाइयां इंपोर्ट कर रहे हैं हम, इंपोर्टेड ड्रग्स हैं हमारे देश में, उसकी क्वालिटी को कंट्रोल करने की पावर हमारे सीडीएससीओ के पास में है। इतना ही नहीं, स्टेट ड्रग कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन की जो हमारे राज्य के स्तर पर काम कर रही बॉडी है, उसके साथ में मेल मिलाप करना, उसके एक्टिविटीज के साथ में कोऑर्डिनेशन बना के चलने का काम भी सीडीएससीओ का ही है। तो सीडीएससीओ के आपको वर्किंग समझ में आ गया, ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं जो यहाँ पे बात हो रही है, समझ में आ गया। आई होप आपको बढ़िया क्लैरिटी मिली है। ये क्या हो गया यार, आर्टिकल तो हमने कवर किया है, ये वाला फोटो लगाना भूल गए हैं यहाँ पे, कोई बात नहीं, फोटो नहीं है तो कोई बात नहीं, समझ में तो आएगा ना। यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों शेल गैस के बारे में। यार पता नहीं मैं फोटो लगाना भूल गया, फोटोज वगैरह शायद मैंने लगाई थी, हो सकता है हट गया हो यहाँ पे, कोई बात नहीं। शेल गैस क्या होता है, आइए आज हम इस पर्टिकुलर लेक्चर में समझेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ध्यान रखिए। क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आपको पहले खबर बता देता हूं। न्यूज यह है कि हाल ही में एक स्टडी की गई है हमारे साइंटिस्ट की साइड से, और जो हमारे साइंटिस्ट हैं दोस्तों वो एक इंस्टीट्यूट से बिलोंग करते हैं जिनका नाम है Birbal Sahni institution of paleo science. तो बेसिकली यहाँ से बिलोंग करने वाले साइंटिस्ट हैं। इन्होंने यहाँ पर यह बताया कि जो शेल गैस है ये एक ऐसी गैस है जिसका यूज़ हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन वगैरह के लिए कर सकते हैं, बताऊंगा कैसे बनती है। तो ये जो शेल गैस है इसका इंपॉर्टेंस आज बहुत ज़्यादा हो चुका है झारखंड के रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, इसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है उस एरिया में। ये सब कुछ यहाँ पे दर्शाया गया, जिस वजह से शेल गैस का कॉन्सेप्ट अपने आप चर्चाओं में आ गया। एग्जाम में कोई क्वेश्चन बना तो यहीं से शेल गैस से संबंधित सवाल आपसे पूछ लिया जाएगा।
तो दोस्तों शेल गैस क्या है? एक नेचुरल गैस है। ये कहां पे पाई जाती है? शेल डिपॉजिट में, पृथ्वी के नीचे शेल रॉक्स चट्टान है, उस चट्टान को क्रैक करके, उसको तोड़कर, फ्रैक्चर करके वहां से हम इस गैस को निकालते हैं। समझ गए? तो शेल डिपॉजिट से निकलने वाली गैस शेल गैस, और ये एक नेचुरल गैस है। ये कहां पे ट्रैप है? जमीन के नीचे, माइक्रोस्कोपिक और छोटे छोटे, उससे भी छोटे छोटे जो गड्ढे हैं वहां पर ये गैस प्रेजेंट है, तो उसको वहां से निकाला जाता है। ये नेचुरल गैस है और ये नेचुरल गैस बनी किससे है? इसमें यहाँ पे दोस्तों जो हमारे नेचुरल हाइड्रोकार्बन्स गैसेस हैं उससे मिलकर, उसके मिक्सचर से मिलकर ये बनी हुई है। जो ये शेल गैस होती है इसमें 70 टू 90% मीथेन प्रेजेंट है। क्वेश्चन यह है सर, शेल गैस निकालते कैसे हैं? इसको निकाला जाता है एक कॉमन मेथड का यूज करके। उस मेथड का नाम है हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग। इस मेथड में बहुत ही ज्यादा गहरे गड्ढे किए जाएंगे, ड्रिलिंग की जाएगी और ड्रिलिंग करते करते जो शेल रॉक है, चट्टान है, वहां तक पहुंचेंगे। उसके बाद उसको क्रैक करेंगे, उसको फ्रैक्चर करेंगे, देन वहां से यहाँ पे इस गैस को रिलीज करेंगे, जैसे यहाँ पर इस फोटो में आपको दिखाया गया है। ये फोटो में क्या दिखाया गया है, ये देखिए, शेल गैस को निकालने के लिए हमने पूरा ऊपर वेल बना दिया है जहां पे हम ये गैस इकट्ठी करेंगे। अब हमने ड्रिलिंग करनी शुरू कर दी। ड्रिलिंग करते करते पहुंच गए भैया शेल वाली रॉक तक। अब यहाँ पे हमने कर दिया फ्रैक्चर्स। इस फ्रैक्चर से यहाँ पर गैस फ्लो होके ऊपर की साइड में आएगी और यहाँ पे हम ऊपर स्टोर कर लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर शेल गैस का एक्सट्रैक्शन होता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। भारत में शेल गैस के रिजर्व्स आपको देखने को मिल जाएंगे, भंडार देखने को मिल जाएंगे। और कहाँ कहाँ पर? इंडिया में स्पेशली कैंप बे बेसिन है, गोंडवाना बेसिन है, केजी बेसिन है, कावेरी बेसिन है, इंडो गैंगेटिक बेसिन है, असम एंड असम अरकन बेसिन है। यहाँ सभी जगह पर शेल गैस आपको नजर आएगी। पर्टिकुलरली अगर हम लोकेशन को देखना चाहें तो ये वो मैप है जहां से आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। ये उत्तर प्रदेश में भी गंगा बेसिन है, असम अरकन बेसिन की बात कर रहे थे, ये वो हिस्सा है। वेस्ट बंगाल के अंदर में ये वो हिस्सा है, कृष्णा गोदावरी बेसिन हो गया, कावेरी बेसिन हो गया, कैम्बे बेसिन ये हो गया। यहाँ सभी जगह पर शेल ऑयल गैस पाया जाता है, यहाँ पे एक्सप्लोरेशन किया जाता है। ओके, क्लियर हो गया। सवाल यह है सर, क्वेश्चन बन जाए कि शेल गैस का हम कहाँ पे उपयोग करते हैं, तो इसकी एप्लीकेशन में ध्यान रखिएगा, शेल गैस का यूज किया जाता है फॉर द जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी. बिजली को प्रोड्यूस करना है, आप इस गैस का यूज कर सकते हैं। डोमेस्टिक हीटिंग हो गया, घर में कुछ बनाना है, पकाना है, तो उसके लिए भी यहाँ पर इस गैस का यूज किया जा सकता है। चलिए फिलहाल यूज बाद में करना। आते हैं दूसरे आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी बहुत ज्यादा काम का है, specially GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से ये रेलिवेंट होने वाला है। हम बात करेंगे टी नाइनटी भीष्म टैंक के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे जोरावर टैंक को लेकर अब की बार कई सारे एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है। ये टैंक्स चर्चाओं में है तो एग्जाम के लिए रेलिवेंट तो होंगे ही यार। टी नाइनटी भीष्म टैंक क्या है समझते हैं, लेकिन पहले जान लेते हैं हमारे पास में न्यूज क्या है, यानी हमारी खबर क्या है।
देखिए, एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मूव हमने देखा है सेल्फ रिलायंस की तरफ, यानी हमारे पास में ये टैंक है तो सही, इंडियन आर्मी ने इस टैंक में और थोड़े से बदलाव कर दिए, मॉडिफिकेशन कर दिया, इस टैंक की पावर और ज़्यादा एनहेंस कर दी। इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा खबरों में कवर किया जा रहा है। ना खबरों में कवर किया जा रहा है तो बेसिक बातें तो पता होंगी नहीं कि भाई टी नाइन्टी हमारा टैंक, भीष्म टैंक क्या है, कैसे काम करता है। आइए मैं आपको बताता हूँ। ये हमारी भारत की आर्मी का अभी के लिए एक मेन बैटल टैंक है। 2003 के बाद से हम लगातार इस टैंक का यूज़ कर रहे हैं। इस टैंक के अंदर में पावर है, ताकत है और कह सकते हैं स्पीड है, तेजी से चल सकता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा सकता है। इसमें तो कुछ चेंजेस और कर दिए हमने, मॉडिफिकेशन करके इवन इसको हमने और ज़्यादा ताकतवर और ज़्यादा घातक बना दिया है। इस वजह से टी नाइन्टी भीष्म टैंक चर्चाओं में है। ये जो टैंक है इसमें एक बार में तीन कमांडर्स साथ में बैठ सकते हैं, एक गनर, ड्राइवर, ये सब मिलकर आपस में कोऑर्डिनेशन करके इस टैंकर को चलाते हैं, ऑपरेट करते हैं और अपने टारगेट्स को डिस्ट्रॉय करते हैं, दुश्मन को तबाह करते हैं। इस टैंक का फीचर क्या है? इस टैंक में 125 mm की दोस्तों एक लंबी सी गन लगी है, जैसे अभी हमने यहाँ पर देखा है। साथ ही साथ में इसमें एक छोटी सी गन भी लगी है और वो जो छोटी वाली गन है वो दुश्मन का कोई एयरक्राफ्ट उड़ रहा है आसमान में, उसको मार के गिरा देना, ये ताकत भी रखता है ये टैंकर। इतना ही नहीं, ये टैंक दोस्तों 800 शेल्स पर मिनट दाग सकता है। इसका साइज भले ही छोटा सा हो, ताकत बहुत ज़्यादा है। साइज छोटा होने की वजह से फ़ायदा यह है, कोई माउंटेनियस रीजन है, पहाड़ी इलाका है, उस जगह पे टैंक चलाना मुश्किल है, बट इसको चला सकते हैं। इसकी स्पीड भी 60 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास है। इसमें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है। ये यहाँ पे अपने 8 किलोमीटर तक के टारगेट को डिटेक्ट कर सकता है। दिन हो रात हो आराम से यहाँ पे इस टैंकर का हम यूज़ कर सकते हैं अपने दुश्मन को उड़ाने के लिए। तो ध्यान रखिएगा टी नाइन्टी भीष्म टैंक के बारे में ये बेसिक से फैक्ट्स। चलिए अगले न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट खबर, हम बात करने वाले हैं वाटर चेस्टनट के बारे में। ये क्या है भाई? देखो ये है वाटर चेस्टनट। कई सारे लोग इसको सिंघाड़ा बोलते होंगे, है ना, लेकिन अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से इसको जाना जाता है। मेजोरिटी ऑफ लोग सिंघाड़ा के नाम से ही जानते हैं स्पेशली। तो पानी में यहाँ पर उगता है ये। हाल ही में खबरों में आ गया है यार। अब खबरों में क्यों आ गया है ज़रा सुनिए। वाटर चेस्टनट जो उगाया जाता है इसको रिसेंटली हमारा कश्मीर के अंदर जो वुलार लेके वहाँ पे ग्रो किया जाता है और स्पेशली इस सीज़न में इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है। तो आइए समझते हैं वाटर चेस्टनट के बारे में, इसके फ़ायदे नुकसान सब कुछ कवर करेंगे। सिंघाड़े को हम इंग्लिश में ही वाटर चेस्टनट बोलते हैं। कश्मीर में आपको ये ज़्यादातर ग्रो होता हुआ नजर आएगा। स्पेशली ये एक एक्वेटिक वेजिटेबल है, पानी में उगाई जाती है। जैसा आप देख पाओगे पानी के अंदर से यहाँ पर ये सभी लोग इस सिंघाड़े को निकाल रहे हैं।
कश्मीर के वुलार लेक में इसको प्रोड्यूस किया जाता है। पॉपुलरली सिंघाड़ा बोलते हैं, सिंघाड़े का आटा भी यूज़ किया जाता है, लेकिन यही सिंघाड़ा पानी के अंदर में ग्रो किया जाता है। ये बात हम लोगों ने समझ ली है। आगे की बात सुनिए, ये जो सिंघाड़े का प्लांट है दोस्तों, इसमें बहुत नुकीले कांटे होते हैं। इवन आपने सिंघाड़ा देखा भी होगा तो इसमें कांटे निकले निकले रहते हैं, लेकिन इसका जो पूरा प्लांट होता है उसमें भी बहुत सारे कांटे होते हैं। तो एक बहुत बड़ी, एक कह सकते हैं इंजरी क्रिएट कर सकता है एक इंसान को। यहाँ पे जो फार्मर हैं किस तरीके से मेहनत करके यहाँ पर सिंघाड़े को निकाल रहे हैं और कितने सारे घाव हो जाते होंगे, क्योंकि वही कांटे घुस कर इनके बॉडी के अंदर में एक घाव बना सकते हैं अगर वो कांटा घुस जाए तो। नाउ ये जो सिंघाड़ा है दोस्तों, ये हमारे यूरोप, एशिया, अफ्रीका और कई सारी जगह पर भी यहाँ पे पाया जाता है। इसको यहाँ पे हम वाटर केल्ट क्रॉप्स के नाम से भी जानते हैं दूसरी जगह में। पता है सिंघाड़े का सबसे बड़ा फायदा क्या है? इसके अंदर में पोटेशियम और फाइबर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। पोटेशियम आपके बॉडी के लिए, ब्रेन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसमें थोड़ा बहुत सोडियम, फैट भी देखने को मिलता है। कार्बोहाइड्रेट्स यहाँ पे ज़्यादा होते हैं। यूज़ कैसे करते हैं भाई? ये सिंघाड़ा आपको दिख रहा है, इसका छिक्कल ऊपर का जो यहाँ पे छिक्कल जो भी है उसको उतार दो, है ना। अब यहाँ पे छिलका उतारने के बाद में क्या होगा, आ, जो इसका वाइट कलर का पोर्शन है वो यहाँ पे हमको मिलता है और उसी को यहाँ पे हम कंज्यूम करते हैं। उसी से आटा भी बनाया जाता है, लोग उसी को यहाँ पे सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन यह है, क्या इसके कवर का कोई उपयोग नहीं होता? दोस्तों जो इसका छिलका होता है उसका भी इस्तेमाल किया जाता है, स्पेशली जो कश्मीर के अंदर में कांगरी इस्तेमाल की जाती है ना सर्दियों के समय पर, ये होती है कांगरी। सर्दी ज़्यादा पड़ती है तो कांगरी को गर्म रखने के लिए ऐसे एक बकेट है, इसमें कुछ चीज़ें जलाई जाती हैं और यहाँ पे ताकि अपने बॉडी को अंदर से गर्म रखा जा सके। कई बार यहाँ पे लोग अंदर भी इसको पकड़ के रखते हैं। तो दोस्तों इसमें ही, इस कांगरी में इस सिंघाड़े का छिक्कल को जला दिया जाता है। माना जाता है काफ़ी ज़्यादा ये पावरफुल है, गर्म रखता है। उसके अलावा जो वाटर चेस्टनट है, इसके कई सारे डिशेस बनते हैं, स्पेशली नवरात्र में। अभी नवरात्र के सीज़न देखने को मिला तो नवरात्र में भी कई सारे लोग यहाँ पर इस सिंघाड़े को कंज्यूम करते हैं क्योंकि आराम से डाइजेस्ट हो जाता है, अच्छी एनर्जी प्रोवाइड करवाता है, फास्टिंग में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल माना जाता है। नाउ जब इसको छील देंगे, इसमें से वाइट कलर का फ्लैश नजर आएगा, थोड़ा क्रंची होता है, थोड़ा जूसी होता है, टेस्ट में थोड़ा सा मीठापन भी आपको देखने को मिलता है। साल ब साल अगर हम देखेंगे तो वाटर चेस्टनट लगातार यहाँ पे ग्रो किया है, ऐसा हम देख रहे हैं, लेकिन कई सारी जगह पर इसका जो प्रोडक्शन है वो कम भी हुआ है, जिसकी वजह से जो लोग इस पर डिपेंडेंट थे उनकी लाइफ के ऊपर में इम्पैक्ट पड़ा है। तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पर इसके बारे में डिस्कशन। आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत सारी जानकारी आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर से मिली होगी। तो इन सब जानकारी को रखिए, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प करने वाला है। कल फिर से अपने लेक्चर के साथ में मिलेंगे और सबसे पहले तो मॉर्निंग में द हिंदू के वीडियो के साथ में मिलेंगे। तो मॉर्निंग में तैयार रहना, सुबह शाम दो खुराक आपके इस चैनल पर मिलेगी Current Affairs की, जहां पे करंट अफेयर की प्रिपरेशन आपकी करवाई जाएगी कंप्लीटली। मॉर्निंग में the Hindu newspaper complete cover करेंगे, इवनिंग में डेली बेसिस पे ये करंट अफेयर का सेशन। मजा आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, 2000 लाइक्स का टारगेट है, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप उस टारगेट को सपोर्ट कीजिए। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।